भोजपुरी मेगास्टार रवि किशन ने वो काम किया है जो कि भोजपुरी का कोई और सितारा नहीं कर सकता। वैसे आपको बता दें कि रवि किशन हमेशा अपने यूनिक कामों के लिए जाने जाते हैं। फिर जनता के बीच में जाकर छठ पूजा का जायज़ा लेना हो या फिर दिनेश लाल यादव निरहुआ और आम्रपाली दुबे की फिल्म की शूटिंग के दौरान उन्हें हर एक चीज़ मुहैया करानी हो, इन सब चीज़ों के लिए गोरखपुर में वो लगातार तत्पर रहे। वैसे इन दिनों रवि किशन फिल्मों से दूर अपने राजनीति की जो पारी खेल रहे हैं, उसमें भी वो बड़े ही मुस्तैदी से अपने सारे कार्यों को निपटारा कर रहे हैं। वैसे जो काम इस वक्त रवि किशन ने किया है, भोजपुरी के और भी स्टार को विवादों से दूर रह के ये कार्य करना चाहिए। रवि किशन ने गोरखपुर में 40 लाख रुपए का OXIGEN प्लांट लगवाने की बात चल रही है, जिसके लिए उन्होंने जिला के अधिकारियों से परमिशन तक ले ली है। अब ये कार्य जल्द होगा। जिस तरह से देश में OXIGEN की किल्लत चल रही है, कोविड पेशेंट बढ़ रहे हैं, उन्हें देखते हुए रवि किशन ने ये कार्य किया है। और आपको जानकर तब और हैरानी होगी कि रवि किशन ने इन सारे प्लांट में अपने पैसे खर्च किए हैं। जी हाँ, ना उन्होंने सरकार से मदद ली है, ना उन्होंने किसी से मदद मांगी है। उन्होंने अपने पैसे खर्च करके ये प्लांट लगाने की बात की है और इस पे कार्य भी वो बहुत जल्द शुरू करने वाले हैं। तो जो लोग भोजपुरी में सिर्फ और सिर्फ कंट्रोवर्सी क्रिएट करते हैं, उन्हें रवि किशन से कुछ सीखना चाहिए। सीखना तो मनोज तिवारी को भी रवि किशन से चाहिए, क्योंकि मनोज तिवारी भी अपने संसदीय क्षेत्र में इतना कार्य नहीं कर रहे हैं जितना रवि किशन कर रहे हैं। रवि किशन सांसद के रूप में गोरखपुर में उसी तरह कार्य कर रहे हैं जिस तरह से यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ कर रहे हैं। कभी योगी आदित्यनाथ का ये संसदीय क्षेत्र हुआ करता था और गोरखपुर में आम जनता के लिए जनता दरबार भी लगता था, और वो चीज़ें आज भी रवि किशन करते हैं। रवि किशन गोरखपुर की जनता का पूरा ख्याल रखते हैं, इस तरह से योगी आदित्यनाथ रखा करते थे जब वो वहाँ के सांसद हुआ करते थे। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।